दोस्तों जे अप्रदा उन जिनिंदा एक्ट्रेस में से एक थी जिन्होंने अपने खुपसूरती और एक्टिंग के दम पर बॉलिवड को एक नया आयाम दिया उन्होंने कई सूपर हिट फिल्मों में काम करके दर्शकों का दिल चीत लिया तो वहीं ये साउथ की कई सूपर डूपर हिट फिल्मों में नजर आ चुकी है लेकिन क्या आप जानते हैं इनके पती कौन है क्या करते हैं अगर आप ये सो भी बात जानना चाहते हैं तो आप हमारी वीडियो के एंड तक जरूर बने रहें और जैप्रदा के शांदा रभने के लिए हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूले दोस्तों जब जैप्रदा का करियर मुकाम पर था तो उसी समय सत्यजीत रहें ने जैप्रदा को दुनिया की सबसे खुबसूरत महिला का दरजा दे दिया जयप्रदा की खुबसूरती के लाखों लोग दिवाने हुआ गरते थे जिसमें से एक श्रीकांट नहटा भी थे वो जयप्रदा की खुबसूरती से इतने प्रभावित हुए कि उन्होंने जयप्रदा से शादी करने का फैसला किया और 22 जून ने 186 को इन दोनोंने शादी कर ली लेकिन इनकी शादी उन दिनों अकसर ही सुर्खिओं का हिस्ता बनी रहती थी क्योंकि श्रीकांट नहटा ने अपने पहली पतनी चंद्रा को बिना तलाख दिये ही जयप्रदा से शादी कर ली थी हलाकि श्रीकांत नहाटा की जयप्रदा से एक भी संतान नहीं हुई इनके तीनों बच्चे इनके पहली पत्नी चंद्रा से ही है तो वही श्रीकांत नहाटा ने जयप्रदा से शादी करने के बाद आज तक जयप्रदा को पत्नी का दर्जहन नहीं दिया और जयाप्रदा आज भी अकेली रहती है और दूसरी और श्रीकांत नहाटा अपने पहली पत्मी और अपने तीम बच्चों के साथ जीवन रतीत करते हैं हम आपको बता दें कि जब जयाप्रदा बिलकुल अकेली हो गई थी तब उन्होंने एक बच्चे को गोद लेने का फैसला किया और तब उन्होंने अनाथ आश्रम से सिद्धार्थ को गोद लिया जो आज साउथ इंडस्ट्री का एक जाना माना नाम है और आज जयाप्रदा आज कल बॉलिवड इंडस्ट्री से दूर नजर आती हैं और अक्सर राजनीती में लोगों की सेवा करते वे दिखाए देती हैं तो दोस्तों आप सभी को जयाप्रदा की कौन सी मूवी सबसे ज़्यादा पसंद है आप हमें कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके बताएगा जरूर साथी बॉलिवड से जुड़ी और भी खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को सुबस्क्राइब करना बिल्कुल ना भूले